कॉंग्रेस जहाँ सरकार बनने के बाद 300 यूनिट बिजली फ्री करने जा रही थी वही अब 22 पैसे यूनिट बढ़ा कर सरकार ने लोगों की जेब पर अतिरिक्त बोज डाल दिया है परदेश के घरे लूप भोगताओं को जहाँ 125 यूनिट तक मुफ्त बिजली मिल रही थी अब इसके बाद के इस्तिमाल पर घरे लूप भोगताओं को हर यूनिट पर अतिरिक्त 22 पैसे चुकाने होंगे सरकार के लिए हम सोचेंगे जा सरकार ने हमारे लिए कुछ सोचना तो हम क्या सोचेंगे वही लोगों का कहना है कि जहां पहले ही महंगाई की मार से आम जन्मानस मुश्किल में है वहीं अब बिजली की दरें बढ़ने से गरीब लोगों पर इसका सीधा असर देखने को मिलेगा लोगों का कहना है कि जब परदेश में चुनाव थे तब कॉंग्रेस सरकार ने 300 यूनेट फ्री बिजली करने की बात कही थी पर अब बिजली फ्री करने की बजाए 22 पैसे यूनेट बढ़ने से अब लोग अपने आपको ठगा महसूस कर रहे हैं रेलवेज हैं और लेक्टिक इवी चार्जिंग स्टेशन्स हैं जो ने सरकार की परमुक्ता में अभी शामिल किये गए हैं लेक्टिक वेहिकर चार्जिंग स्टेशन्स ठीक है जाए उजवल हिमाचल के लिए नालागर्ट से सुरेंदर सेंग सोनी की रिपोर्ट इमाचल प्रदेश के विश्वस्निय ज्वेलर भूशिन ज्वेलर सोनी